मणिपुर में बवाल थमने का नाम नहीं ले रहा है। बुधवार को Sonia Gandhi ने भी मणिपुर को लेकर बड़ी अपील की है, जिसमें उन्होंने कहा है कि एक मां की तरह मैं आपके दर्द को समझ सकती हूं। वहीं राज्य के हालात पर Modi Sarkar ने विपक्षी दबाव के बाद 24 जून को सर्वदलीय बैठक बुलाई है। क्या है पूरी खबर, देखते हैं ये रिपोर्ट।
कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष Sonia Gandhi ने मणिपुर में जारी जातीय संघर्ष पर दुख जताते हुए बुधवार को कहा कि इसने राष्ट्र की अंतरात्मा पर गहरा आघात किया है। उन्होंने प्रदेश के लोगों से शांति और सौहार्द की अपील की और उम्मीद जताई कि मणिपुर के लोग इस त्रासदी से उबरेंगे। Sonia Gandhi ने एक वीडियो संदेश में कहा, मणिपुर के प्रिय भाइयों और बहनों, पिछले लगभग 50 दिनों से हम मणिपुर में एक बड़ी मानवीय त्रासदी देख रहे हैं। इस जातीय संघर्ष ने आपके राज्य में हजारों लोगों का जीवन उजाड़ दिया है। इस घटना ने राष्ट्र की अंतरात्मा पर एक गहरा आघात किया है। मेरी उन सभी के प्रति गहरी संवेदना है जिन्होंने इस टकराव में अपनों को खोया है। मुझे ये देखकर बेहद दुख होता है कि लोग उस जगह को छोड़कर जाने के लिए मजबूर हैं जिसे वो अपना घर कहते हैं। अपने जीवन भर का बनाया हुआ सब कुछ पीछे छोड़ जाते हैं। शांतिपूर्वक एक दूसरे के साथ रहने वाले हमारे भाई बहनों का एक दूसरे के खिलाफ होते देखना बेहद दुखद है। उन्होंने आगे कहा, एक माँ के रूप में मैं आपके दर्द को समझती हूँ। मैं आप सभी से ये निवेदन करती हूँ कि अपनी अंतरात्मा की आवाज को पहचाने। मुझे उम्मीद है कि आने वाले समय में हम परस्पर विश्वास का मजबूती से पुनर्निर्माण करेंगे। मुझे मणिपुर के लोगों से बहुत उम्मीदें हैं और उनके ऊपर बहुत विश्वास है। मैं जानती हूँ कि हम सभी मिलकर ये परीक्षा की घड़ी भी पार कर लेंगे। मणिपुर पर Sonia Gandhi के वीडियो संदेश के बाद Modi Sarkar की तरफ से 24 जून को सर्वदलीय बैठक बुलाई गई है। गृह मंत्रालय की तरफ से बुधवार को आधिकारिक ट्विटर हैंडल से जानकारी दी गई। ट्वीट में बताया गया कि केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने मणिपुर की स्थिति पर चर्चा करने के लिए 24 जून को दोपहर तीन बजे नई दिल्ली में सर्वदलीय बैठक बुलाई है। db live ki report.